प्रेम कुमार केमेस्ट्री बेद फन के सिरीज को आगे लेकर जा रहे हैं और काफी इन्पोर्टेंट एक कोश्चन आपको बताने जा रहे हैं जो बहुत बार CBAC Board and BHA Board में पूछा है और आगे आप चानते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दिजएगा वीडियो को लाइक कर दिजएगा और कोई प्रोब्लम होगा तो कमेंट करके पूछ सकते हैं कोई दिकत तो बढ़िया होंगे आप लो चलिए इसी के साथ एक बहुत इंपोर्टेंट को क्या आंतर है और कैसे आप चैन्ज करोगे एक दूसरे और गट्रेंट मेंट को मैंने दोनो लेक्षर बता दिया है मोलाइटी और मोलाली के बारे में अगर आप नहीं देखे तो तो chemistry with fun series का playlist में जाएए part 1, part 2 देखिए molarity के बारे में part 1 और part 2 molality के बारे में है ठीक है आप देख लिजिएगा चलिए हम बताते हैं वहरा असान साब परहे होंगे तो कुछ खास बात नहीं है molarity क्या होता है याद है mol per liter भाई mol किसका तो solute का लिटर किसका solution का तो बोलो it is defined as the number of moles of solid per liter of solution molarity को capital M से denote करते हैं तो क्या हो जाएगा number of moles of solid by volume of solution volume of solution क्या चीज में इन लिटर में चलो molality क्या होता mol per kg mol किसका mol किसका solute का और kg किसका solvent का तो किसी भी solvent के एक केजी में जितना number of moles of solid है वही कलाता है molality जबकि किसी solution के एक liter में कितना number of moles of solid का यह बता बताता है molarity देख लिजे it is defined as the number of moles of solid per kg of solvent यह mol per liter और mol per kg है आप बता देजे molality को स्मॉल M से number of moles of solid by bit of solvent bit of solvent क्या चीज में किलो ग्राम में चलिए आप पहले ही क्लास में बता चुके हैं कि जिन टर्म में जिन कंसंटेशन टर्म में volume related होता है और temperature पर डिपेंड करता है और जो volume related नहीं होता और temperature पर डिपेंड नहीं करता है तो temperature से जब इंडेपेंडेंट है volume इसमें है नहीं तो अच्छा कंसंटेशन टर्म में इटीज गुड कंसंटेशन टर्म कोई प्रब्लम अब इधर आ जाते हैं volume के बराने से molarity क्या हो जाएगा घर जाएगा चले यह आपको पता है it is expressed in mol per liter it is expressed in mol per kg it is a bad concentration term it is a good concentration term उमीद है कि समझ में आ गया होगा हाँ दूसरा पर कैसे चेंज करोगे कि molality और molarity एक दूसरे को कैसे चेंज करोगे तो एक असान सब फर्मूला होता है d equal to m into ma by 1000 plus 1 by m यहां से आप m निकाल सकते हो देखें आप d density है मतलए density के help से molality को molality में या molality को molality में change कर सकते हो तो d क्या है density लिखा हुआ देख लिजे density of solution gram per ml में बढ़िया अच्छा m क्या है capital m capital m क्या है बता दीजे capital m molality है a small m क्या है small m molality है और a में क्या है जरा देखें तेक बार a में a क्या है a में molecular mass of solute है a में है molecular mass of solute आप यहां से इसको change कर सकते हो density के help से दोनों को एक दूसरे में क्यों भाई क्योंकि एक में न मास है एक में क्या है mass है और दूसरा में क्या है volume तो mass और volume को correlate करने वाला कौन होता है density तो यहां से आप change कर सकते हैं कोई problem नहीं होना चाहिए कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए इस फर्मूला इसी फर्मूला से हम इसको निकाले यह इसको याद रखे इसको याद रखे कोई पिलो चाह नहीं है यहां से देखे मुलालिटी यहां से क्या मुलालिटी एक्वल क्या है thousand इंटू M मतलब मुलारीटी और thousand इंटू D density of solution और फिर मुलारीटी इंटू तो molecular mass molecular mass मान निकालने आता है density question में दिया हुआ रहेगा अब यह देगा तो यह निकालीजेगा यह देगा तो ओ निकालीजेगा तीन अन्नोन डाटा है कौन-कौन density सकते हैं एक बार फिर से आप देख लिजे इसक्रीन सोट ले सकते हैं जल्दी लेजे बहुत ही important question है जल्दी लिख लिए चली इसी के साथ अब next question पर आते हैं चली एक और question देखते हैं जो काफी important है अभी भी आई कर सकते हैं स्वल्प करते हैं जर्दा question पर यह दोनों बोर्ट के लिए काफी important है देखें solution of glucose एक solution है गुलकोच का गुलकोच का molecular mass या molar mass 180 दिया हुआ है in water water में गुलकोच ठीक है is labeled as 10% by mass मतलब 10% by mass है what would be the molality and molarity of solution मतलब यह बोला है कि गुलकोच water में 10% by mass है क्या है by mass है तो आपसे पूछ रहा है कि molality, molarity क्या होगा अगर density 1.2 gram per ml है बढ़िया चले पहले इसको हम एक क्या करते हैं simple method से बनाते पहले यह बताओ 10% by mass का मतलब क्या है 10% क्या है जरा बोलिये तो by mass by mass कौन भाई by mass में कौन गुलकोच in water गुलकोच in water पता है इसका मतलब A है 10% by mass गुलकोच in water का मतलब है कि 10 gram of गुलकोच 10 gram of गुलकोच are dissolved in dissolved in कितना 100 gram of solution उमीद है कि आप समझ गये होंगे इसका मतलब यही है कि 10 gram गुलकोच जो है वो 100 gram percentage का मतलब क्या होता 100 ही ना पाई कितना percent है 10% तो बता रहा है कि 10 gram गुलकोच 100 gram solution में घुला हुआ है चलो अब यहां से गुलकोच क्या है बेट of solution कितना है 100 तो चली जो दिया हुआ है given है आप इसको लिख लो चला बोलो यहां से wa मतलब solid का weight 10 gram हो गया बढ़िया कोई problem चलो उसके बाद बता दो molecular mass चिला रहा है कि sir हम यहीं तो है 180 बढ़िया चलो उसके बाद अगर आपको wb पता हो जाता है तो मुला लीती निकाल लोगे तो निकल जाएगा सॉलूशन का दिया हुआ तो जली बोलिए wb कितना 100-10 ग्राम तो कितना हो जागा जाएगा बोलिए था 90 ग्राम अब आप पुछें कैसे सर अरे भाई गुलकोंच अगर 10 ग्राम है और टोटल 100 ग्राम है तो पानी कितना वाटर कितना बोलिए 90 ग्राम निकाल लिए अब यहां से आपको क्या निकालना था मोला लिटी मोला लिटी इस मॉल एम बोलिए w a into 1000 बाई a में into wb यही न बता दिजे w a कितना है देखे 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 तेन बढ़िया into 1000 ए में कितना है 180 अच्छा और w b कितना है 90 ठीक है चले a 0 से 0 मर गया इस 0 से 0 सहीद हो चला है अब जरा देखे तो कुछ कटेगा हां कटेगा एक इतना हो जाएगा 50 हो जाएगा एक इतना हो जाएगा जरा बताए तो 50 हो जाएगा और एक इतना हो जाएगा 9 हो जाएगा मतला आप देख लिजेगा ठीक है तो यहां से अगर हम निकालेंगे तो यह 50 और 9 into 9 कितना 81 1, solve कर लिजेगा, solve किजेगा, तो 0.something आजाएगा, 0.6 के आजपास में आजाएगा, 0.62 small m, फिर से समाज लिजे, W ये 10 गराम, एमे 180 दे रखा है, W बी कितना हो जाएगा, 90 गराम, मॉलालिती ओटा, W into 1000, 1000 m into W, W के जाब पर 10 put किये, 1000 था ही, एमे कितना, 180 और 90, 1010 यहाँ कार दी, एक से यहाँ कार दी, उपर में 100 बचा हुआ है, और नीचे में 18 into 9, तो इससे एक टे तो ये 50 हो गया, ये 9 हो गया, 9 में 9 से multiply कि 81 हो गया, इसको solve करेंगे, तो 0.62 आ जागा, अभी एक ही part खतम हुआ है, दुसरा part बचा हुआ, दुसरा part में क्या है? मोलारीटी, दुसरा part में क्या है? मोलारीटी, चलिए अब जारा, दुसरा part को देख लेते हैं कि मोलारीटी क्या होगा, तह बरा असान सा तरीका, आप क्या काम करो, कि मोलारिटी निकालना है तो दो मेथद है, मैं पहले सिंपल मेथद, पहले आपको जिससे बनाना और फिर अबजेक्टिब के लिए भी बता देता हूं, ठीक है, चलो आजाओ, अब आपको पता है, अगर आपको मोलारिटी निकालना है, तो भॉलूम चाहि of solution बरावर क्या हो जाएगा बोलो तो, mass of solution, mass of solution, by क्या, by हो जाएगा, volume of solution, volume of solution, बढ़िया, चलो बता दो, density कितना है, density देखो, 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 density, 1.2 है, बढ़िया है न, अच्छा, आप बताएए, mass of solution है, क्या हाँ, sir है, 100, तचले, mass of solution, यहाँ, volume को भी, कोई दिकर, ml में ही आएगा, क्योंकि यहाँ, ml ही है, और एक ग्राम में ही है, तो जाएगा बतादे, यहाँ से भी निकालेंगे, तो, कितना, 100, by 1.2, बढ़िया, अब आप बतादो, क्या होता है, formula, मोला, मोलारिटी, कैप्टल M, WA into 1000, by MA into V, यही न, WA जरा देख लिजे, 10 ग्राम, 10 into 1000, यह में कितना हो जाएगा, भाई, 180, अच्छा, भॉलूम, आप कितना निकालेंगे, 100, 1.2, ठीक है, यह 1.2 उपर चला जाएगा, तो, पहले, कट कर दिजे, 10 से 10 चला गया, इस से यह चला गया, इस से यह चला गया, 1.2 है, बदा आसान है, यह 12 है, 1.2 है, और 10 से multiply करेंगे, तो 12 by 18, यानि कि 2 by 3, 0. कितना हो जाएगा, 6, 7, capital M, चलिए, एक बदा देख लिजे, बदा आसा तरीका था, मुश्किल वाले बात, नहीं, मुश्किल वाली कोई बात नहीं थी, एक बद फिर से, यह तो आप समझ गएगो, इसको समझा देते हैं, आगर आपको मुलारीटी निकालना है, तो देंसीटी चाहिए, तो देंसीटी तो देंसीटी तो दे रखा है, क्योंकि बिना भॉलूम के बात बनेगा नहीं, मुलारीटी में, और देंसीटी बरावर क्या होता, मास बाई भॉलूम, मास 100 दिया हुआ था, भी निकालना था, क्योंकि दें फर्मूला आपको बता देते हैं, जिस फर्मूला से उसी question को आप solve कर सकते थे, ठीक है, वो फर्मूला objective के लिए है, तब method 2 क्या है, method 2 देखिए, method 2 में एक फर्मूला है, इस पर आप डारेक्ट पूट कर दो, ठीक है, चलो बोलो, मास परसेंटेज कितना है भाई, 10, बढ़िया, 1.2 into 10, में कितना, 180, 10-10, 12, 18, कितना, 2 by 3, 0.67, एक और फर्मूला था, यह फर्मूला भी आप मन में रख सकते हैं, यह सबसे simple method मैंने उधर बता दिया, ठीक है, चलिए, तो इसी के साथ मिलते हैं, कुछ और question के साथ, मोलारिटी में, जो cbacboard और bharboard में पूछा हुआ है, तब तक के लिए, all the waste, खोब खाईए, खोब पढ़िये, अपने से बरो का ख्याल रखे, और उजी के साथ मिलते हैं, नेक्स्ते,